असलाम अलेकम खुश्याम अदीदन वेलकम ट्रैनेमेलिया.pk मैं हूँ आपका वाइड डाटर फुरकान मैं आज आपसे बहुत ज़्यादा इंपोर्टन टॉपिक के बारे में डिसकस करूंगा अगर आपकी female cat pregnant है तो कौन सी ऐसी ऐलामात होती है जिसकी वज़ा से आप पहचान सकते हैं कि वो किस हफ़ते की pregnant है यानि उसके अंदर किस हफ़ते के अंदर कौन सी तबदीली आती है और कौन सी ऐसी ऐलामात आती है जिसकी वज़ा से आप पहचान सकते हैं और इसके लावा ये भी बताऊंगा कि अगर female cat ने deliver करना है, kittens deliver करना है, तो उससे पहले कौन सी ऐसी अलामात होती है, यानि जिसे हम labor pain कहते हैं, उससे पहले कौन सी ऐसे symptoms आते हैं, जिसकी वज़ा से आप पहचांच सकते हैं, कि इसने अनकरीब बच्चे देने हैं, details से discuss करेंगे, उससे पहले प्लीज चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए का ताकि आपको पैटसर से related वीडियो मिलती रहें, चले शुरू करते हैं, फस्ट और आपको पहले ये confirm होना चाहिए, कि आपकी female cat ने कम mate किया था, क्योंकि जो female cat का pregnancy time है, वो almost 61 to 66 days के दरम्यान में होता है, अगर आपको meeting confirmation होगी, तो आपको अंदाजा होगा कि उसने कब deliver करना है, अगर अकसर रकाद वैसे यही होता है, कि female cat अगर heat पर आए तो अगर वो बाहर चले जाए, तो बाहर से mate हो जाती है, जिसकी वज़से अंदाजा नहीं हो पाता कि उसने कब deliver करना है, अब मैं आ आपको week by week बताता हूं कि आपने कुन सी तबदीलियें करनी है, उसके food के अंदर कैसे, उसकी care करनी है, और इसके लावा symptoms भी बताता हूं कि किस हफ़ते के अंदर उसमें क्या तबदीली आती है, पहले दो हफ़ते के अंदर as such कोई तबदीली नहीं आती हो सकता है कि जब female cat ने मेट किया तो उसके दो से तीन दिन तक वो थोड़ी सी सुस रहे, लेजी रहे, तो आपने घबराना नहीं है, बिल्कुल नार्मल होता है, पहले दो हफ़ते के अंदर जो उसका fetus है, वो नार्मली ग्रो करता है, तनी तेजी से ग्रो नहीं करता और physical examination अगर आप अपने examination करें, तो कुछ तबदील ही आती हैं, जैसे कि अगर आप उसके nipples को चेक करें, तो nipples या तो pinkish होना शुरू हो जाएंगे, या फिर dark pink हो जाएंगे, मैं आपको suggest करूँगा कि third week पर आपने उसकी feed को तबदील करना है, जाहरी सी बात है, अगर आप dry food उसके खिला रहे हैं dry food में अगर adult food खिला रहे हैं, तो आप adult से उसको kitten पर switch कर दें, अब kitten पर क्यों करना है, क्योंकि kitten food के अंदर calories ज़्यादा होती हैं, और इसके अंदर energy ज़्यादा होती है, तो आपकी female cat अगर pregnant है, तो उसको अनरजी की ज़्यादा जरूरत होगी, क्योंकि असने अपनी body को भी maintain रखना है, और इसके लावा जो भी इसके kittens हैं, उसको भी maintain रखना है, फूर्थ week के अंदर अगर आप उसकी belly के बालों को चेक करें, तो वहां से बाल उतरना शुरू हो जाएंगे, तिनोना शुरू हो जाएंगे, यह अल्ला ताला की कुदरत है, क्योंकि जो body है, वो बिल्कुल normal है, आपने इसमें घबराना नहीं है, अब पांचवे से लेके साथवे हफ़े की बात करते हैं, मैं आपको सज्जस करूँगा कि आपने इस दरमयान में, अगर आपके पास wet बिल्कुल करीम मौजूद है, जारतर वैसे यही होता है, जो छो चोटे शहर हैं, वह पर wet नहीं होते हैं, और उनके पास इतनी सहुलियात नहीं होती, तो आप ultra sound नहीं करवा सकते, अगर आपके पार wet अवेलेबल हैं, तो मैं आपको सज्जस करूँगा कि पांचवे से साथवे हफ़े के दरमयान में, आप एक दफ़ा ultra sound जरूर करवा लें, अब ultra sound के कुछ फ दिलिवरी में, अक सरुका थोड़ा सा लेट भी हो जाए, तो आपको अंदाजा होगा कि उसने कितने kittens deliver करने थे, ताकि आप अपने wet से consult कर सकें, पांचवे से साथवे हफ़े के दरमयान में आपनी उसकी feed को बहुत ज़ादा maintain रखना है, क्योंकि इस दरमयान में जो उसके kittens हैं, वो काफी तेजी से grow करते हैं, और उसके जो argans हैं, वो काफी तेजी से grow करते हैं, तो बेतर यही है कि आप उसकी feed को maintain रखे, ताकि उसके kittens को भी कोई मसला ना हो, मैं आपको वही बात के kitten food पर रखें, अगर आप उसको daily basis पे, अगर उसको egg while करके दे दें, कुछ cats, egg क योक बहुत शोक से खाती हैं, कुछ जो cats हैं, वो जो फैदी होती है, वो बहुत शोक से खाती हैं, तो मैं आपको suggest करूंगा कि आपने daily basis पर उसको egg जरूर खिलाना है, अब पांचवे से साथवे हफते के दरमयान में उसके अंदर काफी ज़रा physical changes आती हैं, और animal काफी सुस भी हो जाता है, उसकी reason यही है कि pregnancy के दरमयान में यह बिल्कुल normal behavior होता है, आपने इसमें घब रहने की बात नहीं है, हो सकता है कि जो उसकी appetite है, खाना पीना है, वो कम हो जाए, इसकी reason ही है, क्योंकि जब kittens grow करते हैं, तो जो उसका stomach है, वो compromise हो जाता है, चोटा हो जाता है, जिसकी वरस है, आपकी female cat को भूक नहीं लगती, और मैं आपको suggest करूँगा कि pregnancy के दरमयान में, पांचवे हफ़े के बाद में, आपने उसको छोटे छोटे meals देने हैं, यानि अगर आप उसे दो time खाना दे रहे थे, मैं आपको suggest करूँगा कि आपने चार से पांच दफाव उसे खाना देना है, ताकि उसको कोई मसला ना हो, साथवे से आटवे हफ़े की बात करते हैं, तो इस time आपने उसकी नेस्टिंग स्टार्ट करवानी है, मतलब आपने उसके लिए कोई box अरेंज करना है, वो बेशे कार्ड़ बोर्ड का हो, लकड़ी का हो, जो आपके लिए affordable है, आपने वो अरेंज करना है, अगर गर्मिया है, तो उस हिसाब से करें, जहां पर ज़्यादा गर्मिया आपके animal को नहीं लगती, वहां पर आप उसे cardboard रख दें, और सर्दियों के अंदर अगर जहां पर कमरा गरम है, heater मौजूद है, तो वहां पर आपने जो भी box है, व और वो हो सकता है कि जदा मियाओं करें, जदा बोलें और आपको जदा तंग करें, क्योंकि उसने अंकरीब बचे देने हैं, तो वो थोड़ी सी conscious होती है अपने बच्चों के लिहाद से, तो इस वज़़ा से हो सकता है कि वो आपको तंग करना शुरू कर दें, और अगर आ इस डाइम आटवे से नोवे हफ़ते के दरमयान में उसकी जो फीड है वो कम ही होगी, मैं आपको सज्जेस करूंगा कि आटवे से नोवे हफ़ते के दरमयान में आपने उसको ट्रेन करना है, जो भी आपने उसका साथवे से आटवे हफ़ते के दरमयान में उसका बॉक्स म भात है उसने वहीं पर डिलेवर करना है अब बात करते हैं कि जो जादा तर लोगों को अंदाजा नहीं हो पाता कि अगर फीमेल कैट ने किटन्स डिलेवर करने हैं तो उससे पहले कौन सी ऐसी आलामात आती हैं जिसकी वज़ा से वह पहचान सकते हैं पहली लामत ये है कि 6 ग डाउन होता है अब आप सोच रहे होंगे कि हम temperature कैसे मालूम करें बहुत एजी है एक thermometer लें rectum से temperature चेक करें कोई super science नहीं है easily आप चेक कर सकते हैं और female cat का जो normal temperature है वो 102 होता है और अगर उसने deliver करना है तो हो सकता है कि उसका temperature 98 to 100 के दरम्यान में हो तो normal होता है यह temperature आपने घबराना नहीं है यह लाताला की कुदरत है कि deliver जब female cat करती है तो उनका temperature नीचे चला जाता है इसमें आपको कोई घबराने की बात नहीं है लेकिन make sure कि सर्दियों के अंदर खास तोर पर आपने ख्याल करना है कि अगर महाँ पर हीटर मौजूद नहीं है तो कम से कम आज कल कुछ ऐसे हीटर में मौजूद हैं जो के रूम को अच्छे तरीकी से गरम करते हैं यानि वो हवा वाले कुछ हीटर मौजूद होते हैं तो आपने अच्छे तरीके से रूम को गरम करके रखना है ताकि अगर उसका टेमपरिचर डाउन हो तो बहुत ज़्यादा डाउन नहों ताकि उसको डिलेवर करने में कोई मसला ना हो इससे पहले के बात में यह बिलकुल नार्मल होता है आपने इस गबराना नहीं है अक्सरों काट जो और्नर वो cofuse हो जाते है परिशान होते हैं कि हमारी female cat बहुत ज़दा सोती है और वो pregnant है वो ख़ना नहीं खाती lazy बहुत जदा है तो आपने इसमें घबराना नहीं है बिलकुल नॉर्मल होता है मैं उमीद करता हूँ कि आपको सारे पॉइंट समझ आगे होंगे अगर आपका कोई क्वेस्टन है या आप मुझसे कॉंटेक्ट करना चाहते हैं तो animalia.pk के नाम से instagram का पेज है आप महां से भी मुझसे बात कर सकते हैं और आप मुझसे comment में भी पूर सकते हैं मैं उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और प्लीज इस चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिएगा नेक्स वीडियो में मिलता है खुदा हाफिज